सभी बच्चों का स्वागत है। आज के इस video में मैं आपको Jharkhand board वर्ग सप्तम पाठ पाँच GHATANK AUR GHAT का प्रश्नावली 5.3 का प्रश्न संख्या चार और पाँच बताने जा रहे हैं। प्रश्न संख्या चार जो आपका पुस्तक में 102 नंबर पृष्ठ पे है, कहता है बॉक्स में दी गई सूचनाओं में आने वाली संख्याओं को मानक रूप में लिखकर अवरोही क्रम में लिखिए। पहले तो मानक रूप में लिखना है और फिर उसको अवरोही क्रम में सजाना है। तो पहला क्या है सूचना, ये क्रमांक संख्या दिया हुआ है, ग्रहों का नाम दिया है, द्रव्यमान दिया हुआ है किलोग्राम में, किलोग्राम में द्रव्यमान है। तो पहले इसको हम लोग मानक रूप में लिखते हैं। बुध का द्रव्यमान दिया हुआ है 330, उसके बाद है एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी सात या इक्कीस शून्य है। तो अगर हम लोग इसको यहाँ पे तीन दशमलव तीन करते हैं, तीन दशमलव तीन गुना दस के घात कितना, तो तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस, यानी दस के घात तेईस। ये इस तरह से लिखेंगे। इस तरह से सभी का हम लोग मानक रूप में पहले लिखेंगे और फिर उसको हम लोग बढ़ते अवरोही बने घटते क्रम में बड़ा से छोटा में सजाएंगे। तो इस तरह से पहला हम इसको अब लिखते हैं सबको मानक रूप में। बुध के बाद है शनि का सात दशमलव आठ सात गुना दस के घात कितना देंगे, तो तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, यानी ये चौबीस होगा। इसके बाद है पृथ्वी का पाँच दशमलव नौ आठ गुने दस के घात तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, ये भी चौबीस होगा। इसके बाद है मंगल का छः दशमलव चार दो गुना दस के घात कितना लेंगे, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस। इसके बाद लिखेंगे बृहस्पति का एक दशमलव नौ गुना दस के घात कितना है, तो तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस तीन चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, दस के घात सत्ताईस, यानी ये सभी का ग्रह का हम लोग लिखते हैं। उसके बाद इसका देखिए शनि का होगा पाँच दशमलव छः नौ गुना दस के घात तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस तीन चौबीस पच्चीस छब्बीस, इसका छब्बीस होगा।
इसके बाद है अर, अरुण और वरुण का, तो अरुण का हो जाएगा आठ दशमलव छः नौ आठ गुने दस के घात तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, ये पच्चीस लेंगे। फिर लास्ट अंतिम जो है वरुण का एक दशमलव जीरो दो गुना दस के घात तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस, यानी ये छब्बीस। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, इस संख्या को हम लोग घटते क्रम में, घटते क्रम में यानी जो सबसे ज़्यादा जिसका घात है वो सबसे बड़ी संख्या होगा, ये सबसे बड़ा होगा, यानी कि इसका लिखेंगे एक दशमलव नौ गुना दस के घात सत्ताईस, इससे छोटा सत्ताईस के बाद छब्बीस आएगा, छब्बीस एक दो दो छब्बीस वाला है, एक पाँच दशमलव छः नौ, एक है एक दशमलव जीरो दो, तो इससे पाँच दशमलव छः नौ गुना दस के घात छब्बीस और उससे छोटा होगा एक दशमलव जीरो दो गुना दस के घात छब्बीस। इसके बाद पच्चीस वाला, पच्चीस में आपका एक एक ठो है आठ दशमलव छः नौ आठ गुने दस के घात पच्चीस। इसके बाद पच्चीस में एक ही है, पच्चीस के बाद चौबीस में दो है, चौबीस में दो है तो उसमें बड़ा है पाँच दशमलव नौ आठ गुने दस के घात चौबीस, इससे छोटा होगा चार दशमलव आठ सात गुना दस के घात चौबीस। चौबीस के बाद तेईस में दो संख्या है तो उसमें छः दशमलव चार दो गुना दस के घात तेईस, इससे छोटा तीन दशमलव तीन गुना दस के घात तेईस। और अब नहीं है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठों संख्या हम इस तरह से आपका अवरोही क्रम में सजा दिए हैं। इस तरह से ये चार नंबर सवाल आप बनाइएगा। अगला क्वेश्चन हम तब तक बोर्ड पे लिखते हैं। नहीं रे, प्रश्न संख्या चार पाँच में जो है कहता है बॉक्स में दी गई सूचनाओं में आने वाली संख्याओं को मानक रूप में लिखकर आरोही क्रम में लिखिए। चार में था कि अवरोही क्रम में लिखिए, इसको आरोही क्रम में। तो पहले मानक रूप में लिखते हैं। क्रमांक दिया हुआ है, क्रमांक संख्या एक से पाँच तक विश्व के मरुस्थल दिए हुए हैं और उसका क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में। तो पहला है कालाहारी, दक्षिण अफ्रीका का है।
ये नौ सौ तेईस हज़ार चार सौ वर्ग किलोमीटर, तो इसको लिखेंगे नौ दशमलव तीन दो चार गुने दस के घात कितना लिखेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच, दस के घात पाँच। फिर दूसरा नंबर में थार भारत का मरुस्थल, इसका क्षेत्रफल है एक सौ निन्यानवे हज़ार चार सौ तीस वर्ग किलोमीटर, तो इसको लिखेंगे एक दशमलव नौ नौ चार तीन गुना दस के घात एक दो तीन चार पाँच। इसके बाद है गिब्सन ऑस्ट्रेलिया का मरुस्थल है, जिसका दिया है एक सौ पचपन हज़ार चार सौ वर्ग किलोमीटर, तो एक दशमलव पाँच पाँच चार गुना दस के घात पाँच ये भी होगा। इसके बाद ग्रेट विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया का है छः सौ सैंतालीस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर, तो इसको लिखेंगे छः दशमलव चार सात पाँच गुने दस के घात पाँच। और अंतिम में है सहारा, उत्तर उत्तरी अमेरिका का जो मरुस्थल है उसका दिया हुआ है आठ मिलियन पाँच सौ अंठानवे हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर, इसको लिखेंगे आठ दशमलव पाँच नौ आठ गुने दस के घात छः। क्यों? तो एक दो तीन चार पाँच छः। अब ये लिख लिए, अब इसको हमको लिखना है घटते क्रम में, तो सबसे छोटा कौन है पहले ये हम लोग देखेंगे। सबसे छोटा जो होगा पाँच वाला, घात का पाँच, पाँच हुआ है, उसमें सबसे छोटा कौन है, तो ये एक दशमलव पाँच पाँच चार, ये सबसे छोटा है, तो इसको लिखेंगे एक दशमलव पाँच पाँच चार गुने दस के घात पाँच। इससे बड़ा होगा एक दशमलव एक दशमलव नौ नौ चार तीन गुना दस के घात पाँच, इससे बड़ा होगा। अब देखिए यहाँ छः है और ये नौ वाला, तो छः वाला होगा छः दशमलव चार सात पाँच गुने दस के घात पाँच, इससे बड़ा होगा नौ दशमलव तीन दो चार गुने दस के घात पाँच, और सबसे बड़ा जो आपका है वो है आठ दशमलव पाँच नौ आठ गुने दस के घात छः। इस तरह से हम लोग मानक रूप में लिखे और फिर इसको आरोही क्रम में सजाए। इसके साथ ही आपका प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन समाप्त होता है। video को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। नेक्स्ट video के लिए, नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए नेक्स्ट video देखिए।